एक कटोरी चावल और आधा कटोरी चना दाल को एक घंटा भिगोने के बाद मैंने अच्छे से साफ पानी से इसे धो लिया है और इसमें मैं ये आधा कटोरी दलिया मिलाऊंगी इसे बहुत ही टेस्टी हेल्डी किन फाइबर से भरपूर मैं खिचडा बनाऊंगी मैं इस कॉ क्या करते हैं मुझे कॉमेंट करते जरूर बताएं बलिया कि किसी भी वेराइटी के वीडियो जब जब मैंने आप लोगों के साथ शेयर किये हैं यह सारे लाइक्स और जूग मिले हैं मुझे इसके लिए आप सब को दिल से थैंचिए मेरे वीडियो अगर आपको अच्छे बून ले और फिर एक मिनिट बाद दाल चावल डाल दें तो इसके चार पार्च विस्सल आने तक पका लें और वाचिंग मैं वीडियो